हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से होंगे। पिछले लेक्चर में हम लोग जो है वो rulesofpronoun पढ़ रहे थे, जो उसकी सेकंड वीडियो थी। आज थर्ड वीडियो पे हम लोग जो है, अ, प्रोनाउन के रूल्स को आगे पढ़ते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, प्रोनाउन में जो है वो बहुत सारे ऐसे रूल्स हैं जिन पर बार-बार क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछा गया है। इसी में एक रूल ऐसा भी आता है कि जो रिलेट रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जिसको हम पिछले लेक्चर में, उसके पहले वाले लेक्चर में बताए भी थे, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जो है is not used, not used as the, as the subject of sentence, subject of sentence. Reflexive pronoun जो है वो वाक्य के सब्जेक्ट के रूप में इस्तेमाल नहीं होता है। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वाक्य के सब्जेक्ट के रूप में इस्तेमाल नहीं होता है। जैसे मान लो लिखा हो कि myself, myself solved this problem, this problem, solved this problem without any help. ऐसा कुछ हमारे पास एक सेंटेंस जो है वो लिखा है जिसमें ये दिया हुआ है कि myself solve this question without any help. अब हम लोग देख रहे हैं कि my self जो आया है वो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है, और हम लोग को पता है कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वाक्य का सब्जेक्ट नहीं बनता है, तो इसका मतलब जाहिर सी बात है ये गलत हो गया ना, क्योंकि my self की जगह क्या होना चाहिए, आई होना चाहिए। I solve this problem without any help. तो हम ये ध्यान रखेंगे, अगर यहाँ पर मान लो हिमसेल्फ लिखा होता, हिमसेल्फ लिखा होता तो हम क्या करते, इसको काट के हम क्या कर देते, ही लिख देते, ठीक है। अगर यहाँ पर हर सेल्फ लिखा होता तो हम इसको काट करके क्या कर देते, सेल्फ लिखा होता ऐसे, तो हम यहाँ पर काट के क्या कर देते, शी कर देते। तो ऐसे ध्यान रखना है कि अगर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन अकेला किसी वाक्य का सब्जेक्ट बना हुआ है इस तरह से, तो सेंटेंस जो है वो गलत हो गया, ऐसा हम नहीं लिख सकते हैं। तो उसकी जगह जो है वो हमें उसी जैसा प्रोनाउन जैसे my self की जगह आई लिख देंगे, ठीक है। अब जो है कभी-कभी आपको ऐसे भी सेंटेंस दिया जा सकता है कि कहीं पर ऐसे दिया जा सकता है और करके कि आई my self, I my self, अगर ऐसे लिखा है कि I myself solve this problem ऐसे लिखा हुआ है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉब्लम विदाउट एनी हेल्प। अगर इस तरह से भी जो है लिखा हुआ है तो हम ये मानेंगे कि वो सेंटेंस जो है वो सही है, ये सेंटेंस भी जो है आपका ठीक है। तो अब आप देख लिए हैं कि किस तरह से जो है गलत हो सकता है सेंटेंस और किस तरह से उसको हम सही करेंगे। चलिए हम लोग जो है इसको और देखेंगे। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन पर जब बातें हो रही है तो ध्यान रखना है कुछ ऐसे वर्ब्स हैं, कुछ वर्ब्स हैं अगर वो इंट्रांजिटिव वर्ब की तरह इस्तेमाल होते हैं तो उनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का आना एकदम तय है, जरूरी है। तो चलिए देखते हैं। जैसे कहीं पर अवेल लिखा हो, अवेल, अबसेंट लिखा हो, एंजॉय लिखा हुआ हो, एंजॉय, हाइड लिखा हो, डिस्गाइज लिखा हो, सेट लिखा हो, एक्विट लिखा हो, एब्सॉल्व लिखा हो, ऐसे जो है इस तरह के वर्ब्स लिखे हो एटसेट्रा, ठीक है। अगर ये सब इफ दीज प्रोनाउंस, अगर ये प्रोनाउंस जो है, इफ दीज प्रोनाउंस, ये सब कौन से प्रोनाउन है, सॉरी ये सब जो है वर्ब्स है, अगर जो है ये वर्ब्स जो है, इफ दीज वर्ब्स ऐसे लिख दे हैं, प्रोनाउन ना लिखेंगे आप, जो है वो उसको जो है ध्यान रखिएगा। If these verbs are used, अगर ये वर्ब्स इस्तेमाल होते हैं एज इंट्रांजिटिव वर्ब, अब देखो ये ध्यान रखना है, इंट्रांजिटिव वर्ब, अगर वो इंट्रांजिटिव वर्ब की तरह इस्तेमाल हुए हैं, अर्थात जो है जिसमें कर्म नहीं आता है, अकर्मक क्रिया की तरह इस्तेमाल होते हैं, तो क्या करना है, we should use reflexive pronoun, we should use, we should use क्या इस्तेमाल करेंगे, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, ऐसे लिखना है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, ठीक है। चलो अब आपको याद हो जाएगा कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लिखना है, ठीक है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लिखना है। तो चलिए हम लोग जो है वो एग्जाम्पल देखते हैं अब इसका। जैसे लिखा हुआ हो I availed of the opportunity and got the first rank, ऐसा कुछ लिखा है। I availed of the opportunity and got the first rank, मैंने मौके का फायदा उठाया और पहला रैंक प्राप्त कर लिया। ठीक, ऐसा कुछ यहाँ पर लिखा है। अब देखिए अवेल्ड लिखा है, हमने क्या कहा था, अवेल्ड, एब्सेंट, एंजॉय, ये सब कुछ भी रहेगा। तो अगर आगे कोई ऑब्जेक्ट नहीं आता है तो हमें क्या लगाना चाहिए था, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। तो ये सही सेंटेंस क्या बनेगा, ये सेंटेंस जो है वो सही नहीं है, गलत है अभी, क्योंकि अवेल्ड के बाद कुछ लिखा नहीं है। लिखेंगे आई अवेल्ड, लिखेंगे I availed of the opportunity of I availed myself लिखो, क्योंकि वहाँ पर जो है माई सेल्फ आप लिखिए, क्योंकि अवेल्ड आया ना, तो लिखिए माई सेल्फ। आई से क्या बनेगा, आई से क्या बनेगा, माई सेल्फ बनेगा ना। I availed myself of the opportunity, ऐसा पूरा लिख देंगे, ठीक है, ऑफ द अपॉर्चुनिटी ऐसा पूरा लिखेंगे, opportunity and got the first rank, जो, जो भी लिखा हुआ है ऐसा कुछ लिखेंगे, तो ये जा करके जो है वो सही बन जाएगा। मतलब हमारा ध्यान जो है वो यहाँ आना चाहिए इस पर कि अवेल के बाद जो है वो माई सेल्फ लिखा है। अगर ही लिखा होता तो ही का क्या होता, हिम सेल्फ। अगर शी लिखा होता तो क्या लिखते, हर सेल्फ। वी लिखा होता तो देम सेल्फ। जैसा भी होगा उस हिसाब से आप जो है उसको लिखेंगे। चलिए एक एग्जाम्पल और इस पर हम करते हैं, हम जो है इस पर एक एग्जाम्पल और कर लेते हैं ताकि हमें जो है वो अच्छे से याद हो जाए। <laughs> रूल्स जितना क्लियर रहेंगे फ्रेंड्स, जितना आएगा आपको उतना ही अच्छा है। अगर आपको रूल्स नहीं आते तो फिर समझ लीजिए कि फिर वो आप नहीं कर पाएँगे उसको। जैसे लिखा हुआ हो the children enjoyed the party last night. The children enjoyed the party last night. तो क्या लगना चाहिए था?
रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। अब आप लोग समझ रहे हैं क्या लगा सकते हैं, ये गलत है, रॉन्ग है। लिखेंगे द चिल्ड्रेन, द चिल्ड्रेन, फिर लिखेंगे एंजॉयड, एंजॉयड। अब देखो एंजॉय वर्ड ये आ गया है, ये आपको ये वर्ड दिख रहा है, ठीक है। तो अब आपको क्या लगाना चाहिए था, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। तो चिल्ड्रेन जो है वो चूंकि थर्ड पर्सन में है इसलिए यहाँ पर लगाइए देमसेल्व्स, ऐसे लगाइए देमसेल्व्स, ठीक है, देमसेल्व्स लगाइए, एंजॉयड देमसेल्व्स द पार्टी, ऐसे लिखेंगे द पार्टी लास्ट नाइट। आप इस तरह से जो है वो इसको लिखिए। अब जाकर के ये आपका जो है वो सही हो गया। तो किस तरह से ठीक होता है सेंटेंस, कैसे हो सकता है, ये सब सारी बातें जो है वो आपको जानने की जरूरत है। ये सब चीजें जो है वो आपको जानने की जरूरत है। चलिए हम लोग जो है अब कुछ अगले रूल्स को भी देखते हैं और क्या हम लोग इसमें तैयार कर सकते हैं और क्या पढ़ सकते हैं। देखिए इन रूल्स को पढ़ने के बाद अगर आप प्रैक्टिस कर लें, कुछ क्वेश्चंस लगा लें इसी चैप्टर पर, तो मुझे लगता है कि वो सबसे अच्छा काम होगा, सबसे अच्छा जो है वो। जस्ट वेट अ मिनट। तो अब आपको रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन पर ये रूल्स भी जो है वो पता हो गए, आ गए। हम जो है एक बात का और ध्यान रखना है कि जो प्रोनाउन होता है वो कुछ मौकों पर ऑब्जेक्टिव केस में आता है, कहीं सब्जेक्टिव केस में। तो अब उन्हीं से संबंधित कुछ चीजों को हम लोग देखते हैं कि कहां पर प्रोनाउन ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव जिस तरह से इस्तेमाल होता है। तो अब आप इसमें ध्यान रखें कि अगर कहीं पर कोई प्रेपोजिशन आता है, ठीक है, अब आप ऑब्जेक्टिव केस में लगे द, ऐसे लिखेंगे the pronoun, the pronoun should be, should be used in, used in किसमें, objective case, objective case. Pronoun जो है वो किसमें इस्तेमाल होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस में इस्तेमाल होना चाहिए आफ्टर प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन के बाद जो है वो प्रोनाउन जो है वो किसमें इस्तेमाल होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस में होना चाहिए। जैसे लिखा हुआ हो कि she bought a एग्जाम्पल है ये, ध्यान रखना, ये मैं जो आपको दे रहा हूं, she bought a magazine, magazine for he, ऐसा लिखा। शी बॉट, शी सब्जेक्ट हो गया, बॉट जो है वो वर्ब हो गया, और यहां पर ऑब्जेक्ट आया है मैगजीन, और उसके बाद वहां पर एक प्रेपोजिशन आया है फॉर। प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट प्रोनाउन कैसा इस्तेमाल होना चाहिए था, किसमें इस्तेमाल होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस में। तो क्या वहां ही लिखे गए? नहीं, ही के बजाय क्या लिखेंगे, हिम लिखे। ही के बजाय क्या लिखेंगे, हिम लिखेंगे। तो ऐसे आप जो है इन सब चीजों का धीमे धीमे ध्यान रखें किस तरह से होता है। चलिए और हम लोग जो है इसको देखते हैं। इसमें जो है कुछ बातें और हैं आपको बताने के लिए, उनको भी मैं बता दे रहा हूं। ऑब्जेक्टिव केस कैसे लगेगा, सब्जेक्टिव केस कैसे लगेगा। मोहन इज वाइजर देन, यहां पर लिखा है me, Mohan is wiser than me. यहां पर किसकी तुलना हो रही है, मोहन की सब्जेक्ट की तुलना, सब्जेक्ट। अब आप ध्यान दीजिए, जब यहां सब्जेक्टिव केस है ना, तो यहां पर मी ना होकर के क्या हो जाएगा, आई। हालांकि बोलने में जो है वो ज्यादातर लोग ऐसे ही बोलते हैं, Mohan is wiser than me या कुछ भी ऐसा। आप जो ध्यान रखें कि स्पोकन इंग्लिश और जो ग्रामर वाली है उसमें बहुत बड़ा अंतर है। स्पोकन इंग्लिश में क्या होता है कि you speak, I understand, that is okay, we are not bound to use any rule और any regulation of grammar, but if you talk about grammar so you will have to follow all the rules. सारे तरीके के रूल्स को आपको फॉलो करना होगा, क्योंकि ग्रामर जो बनी है वो रूल्स पे बनी हुई है। तो चलिए आगे इसको और देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। प्रोनाउन पे अभी जो है बातें हम लोग की समाप्त नहीं हुई है, हालांकि इस पर ये प्रोनाउन पे तीसरा चौथा लेक्चर है, तीसरा लेक्चर है, लेकिन अभी इसमें जो है और आपको पढ़ना पड़ेगा।
प्रोनाउन वाले चैप्टर में एक बात आती है, रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव प्रोनाउन इसको देखते हैं, ये क्या है रिलेटिव प्रोनाउन। देखिए रिलेटिव प्रोनाउन जैसा कि उसके नाम से पता है रिलेटिव, तो हिंदी में इसको क्या कहते हैं? हिंदी में इसको कहते हैं संबंध सूचक सर्वनाम। संबंध सूचक, संबंध सूचक सर्वनाम, ऐसा कुछ लिखा है। संबंध सूचक सर्वनाम इसका नाम है रिलेटिव प्रोनाउन को। और वहां पर हु आता है, विच आता है, हुम आता है, हुज आता है, दैट आता है, ऐसा कुछ आता है, ऐसा कुछ जो है वो एटसेट्रा, एटसेट्रा ईटीसी। पहले हम लोग देख ले कि अगर कहीं पर हु आ गया ना, कहीं पर अगर हु आ गया तो ये किसी पर्सन के लिए आता है, पर्सन के लिए आता है। और अगर विच आ गया, विच आ गया तो किसी थिंग के लिए आता है, थिंग के लिए आता है। चलिए एग्जाम्पल से इसको जो है वो समझने की कोशिश करते हैं कि रिलेटिव प्रोनाउन क्या है, कैसे है। एक्चुअली में रिलेटिव प्रोनाउन का काम है दो क्लासेस को जोड़ना, दो फ्रेजेस को जोड़ना, दो सेंटेंसेस को जोड़ना, जोड़ने का कार्य करता है और अपने से पहले आए हुए नाउन के साथ एक तरीके की समानता बताता है, एक तरीके का जो है वो, अ, कहीं ना कहीं उसके साथ एक कोऑर्डिनेशन दिखाता है। चलिए इसको जो है हम लोग एग्जाम्पल से बात को समझने की कोशिश करते हैं। जैसे लिखा है कि द गर्ल, द गर्ल, और ऐसे लिखा है which got the, got the first position, position is my cousin, ऐसा कुछ जो है हमें सेंटेंस जो है वो बना के लिखा हुआ। अब हम देखेंगे कि द गर्ल लिखा है और बीच में यहां पर विच आया है, जो कि होना भी नहीं चाहिए क्योंकि विच तो वस्तुओं के लिए आता है, यहां तो हमें क्या लगाना चाहिए था, हु लगाना चाहिए। Who got the first position, ना कि विच, क्योंकि विच जो है वो किसी वस्तु के संदर्भ में लगता है, कभी किसी पर्सन के संदर्भ में विच का प्रयोग नहीं होता है। और आप ध्यान दीजिए, the girl got the first position, ठीक है, the girl is my cousin, इतना the girl is my cousin एक हो गया, वो उधर वाला हो गया, और ये दोनों के बीच में अगर विच या हु या ये सब शुरू में आता तब वो तो क्वेश्चन वर्ड हो जाता, लेकिन वहां पर वाक्य के बी-, बीच में आया है तो ये जो है वो अब वहां पर जो हु लिखा हुआ है वो क्या है, वो आपका है रिलेटिव प्रोनाउन। क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन। आपको कुछ भी नहीं करना है, बस चुपचाप अपना देखते रहिए और उसको नोट्स कॉपी और पेन लेकर के बैठिए, नोट्स बनाइए, देख देख करके पढ़िए। नहीं समझ में आ रहा है कमेंट सेक्शन में पूछिए, क्लास में पूछिए, बहुत सारी सारे ऑप्शंस आपके पास हैं। एक एग्जांपल और हम लोग देख ले रहे हैं इसी में। लिखा है the man who is standing, who is standing outside, outside is my uncle. ऐसा कुछ लिखा है। जो व्यक्ति बाहर खड़े हुए हैं मेरे अंकल, तो the man is my uncle, एक पार्ट ये हो गया और एक दूसरा हो गया कि स्टैंडिंग आउटसाइड ये हो गया, और इनको जोड़ने का काम किसने किया है, हु ने किया है। और हमको पता है कि वो अगर जो है हु या विच जो है दो फ्रेजेस को, दो वाक्यों को इस तरह से जोड़ने का काम करता है तो वो रिलेटिव प्रोनाउन होता है। इस सेंटेंस में हु जो है वो रिलेटिव प्रोनाउन है, रिलेटिव प्रोनाउन है, रिलेटिव प्रोनाउन। तो अब आप भूल नहीं पाएंगे कि रिलेटिव प्रोनाउन क्या होता है। ये हु लिखा हुआ है, ध्यान से देखिए, ये ओ ही है, कुछ और ना समझना, ठीक है, ये हु लिखा हुआ है। तो अब जो है ये बात हमें समझ में आ गई कि वस्तुओं के लिए विच का प्रयोग और व्यक्तियों के लिए हु का प्रयोग। अभी हमने वहां पर जो है व्यक्ति का ही एग्जाम्पल दिया है। चलिए एक वस्तु का भी एग्जाम्पल देकर के हम लोग जो है इसको अपनी बात को जो है वो आगे बढ़ाते हैं। जैसे लिखा हो the magazine, the magazine who you bought is very expensive, ऐसा कुछ जो है वो लिखा हुआ है, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। अब आप ध्यान दीजिए कि द मैगजीन, क्या मैगजीन कोई पर्सन है? नहीं, कोई वस्तु है। तो क्या वस्तु के लिए हु थोड़े आता है? वस्तु के लिए तो भैया विच आना चाहिए, इसलिए ये सेंटेंस जो है वो आपका रॉन्ग हो गया था। वहां पर हु हटाएंगे तो विच लिखेंगे। अब जो है वो जा करके ये सेंटेंस जो है, अब आप वहां पर जब आप हु की जगह विच कर दिए हैं तब ये ठीक हो गया।
तो ऐसे ही चीजों को अगर आप ध्यान से देखते हैं, ऐसे ही रूल्स को अगर आप सही से पढ़ते हैं, तो प्रोनाउन चैप्टर जो है वो आपका फेवरेट चैप्टर बन सकता है। मुझे उम्मीद है कि आपको इस लेक्चर में, मैं लेक्चर बहुत लेंदी नहीं करना चाहता कि मैं आपको दो घंटा इसमें पढ़ाऊं, जब मैराथन होगा तो उसमें हम आपको लंबा पढ़ाएं, लेकिन वीडियोस छोटी बनाने का एक टारगेट है ताकि आप इसको दो बार तीन बार देख सकें। अगर एक बार में नहीं समझा, दो तीन बार देखिए तो सब कुछ सही आएगा। Thank you very much, मिलते हैं अगले लेक्चर में। अपना ख्याल जरूर रखें। Have a nice day.